हेलो दूस्तो आज हम ड्रो करने वाले हैं लिफ्स तो लिफ्स को ड्रो करने के लिए सबसे पहले एक सीधा लाइन को खिशना चाहिए इसी लाइन की मीट पोईंट में और एक लाइन को खिशना चाहिए इसी दोनों लाइन को यूज़ करके आउटलाइन को ड्रोगार लेना चाहिए जैसे मैं कर रहा हूँ आउटलाइन ड्रोगार लेने के बाद टू एच पेंसिल से या कोई भी लाइट पेंसिल से लिप्स को लाइट लिप्स शेड कर लेना चाहिए शेड कर लेने के बाद कोटन से या कोई भी ब्लेंडिंग टूल से ब्लेंड कर दो स्वेच पेंसिल से फार्ट लेयर कंप्लीट करने के बाद सो अभी सेगंड लेयर के लिए 3B पेंसिल का यूज़ करूँगा 3B पेंसिल से सेगंड लेयर को कैसे दे रहा हो आच्छे से देखो लिफ्स बहुत जदा नरम होता है इसलिए इसमें राफ टेक्चर बहुत जदा है तो इसी राफ टेक्चर को कैसे स्लोली स्लोली देना चाहिए अच्छे से देखो अच्छे से देखो सेगंड लेयर कोंप्लिट हो जाने के बाद ब्राश का यूज़ कर रहा हूँ ब्लेंड करने के लिए सेगंड लेयर के बाद थार्ड लेयर थार्ड लेयर के लिए 6B Pencil का यूज़ करूंगा 3B Pencil से जो जो पार्ट डार्क किया था थार्ड लेयर में 6B Pencil से इसी पार्ट को और ज़्यादा डार्क कर दूंगा अर्ण से उुआ कर दूंगा थार्ड लेयर मोँ अर्ण वो पार्ण कर दो कर दो कर दो सिक्स बी से डाक कर लेने के बाद ब्लेंड करके मोनो जी रोई रेजर का यूज करके हाइलेट वाले जगा को और भी ज्यादा हाइलेट कर दे रहा हो रियालिस्टिक एफेक लाने के लिए हमारे लिफ्स रेडी है आप सबको अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कॉमेंट और सस्क्रेब कर देना तो मिलते हैं नेक्स वीडियो कर दो है